जूलाना में भाजपा कारिय करताओं ने धूम धाम से मनाई लोग पुरुष बल्लब भाई पटेल की जैनती जुलाणा में डाक्टर पुस्पा ताहिल के कारियाले में पुर्वे ग्रह मंत्री बल्लब भाई पटेल की जैनती भाजपा कारिय करताओं द्वारा धूमधाम से मनाई गई पटेल का जनम 30 अक्तूबर 1875 को गुजरात के नाडिया में हुआ था पटेल की जैनती देश में राष्ट्रिय एक्ता दिवस के रूप में मनाई जाती है आज 147 वी जैनती के उपलक्स में अपने संभोधन में डाक्टर पुस्पा ताहिल ने कहा कि सरदार पटेल को आजाद भारत की एक्ता का सुतरधार कहा जाता है उनकी जैनती पर भारत में राष्ट्रिय एक्ता दिवस मना जाता है पटेल ने कहा था कि अधिकार मनुश्य को तब तक अंदा बनाई रखेंगे जब तक मनुश्य उस अधिकार को प्राप्त करने है तू मुल्ले ने चुका दे जब जनता एक हो जाती है तब उसके सामने करूर से करूर शासन भी नहीं टिक सकता पटेल ने कहा था जात पात और उंच नीच के भेदबाव को बुला कर सब एक हो जाएं कारेकरम के देख्षता करते हुए मंडल अदेख्षती सांगवा ने कहा कि पटेल ने कहा था कि कठीन समय में कायर बहाना ढूंगते हैं और भादूर व्यक्ति रास्ता खोजते हैं जुलाना के वार्ड नुम्बर साथ में सरदार भल्लब भाई पटेल जी जिनको लोहो पुरूस और आईरन मैन के नाम से भी जाना जाता है जो रास्त्रिय एकता अम अखंडता के परतिक सरदार भल्लब भाई पटेल जी की जयनती आलसम ने यहां पर मिलकर मनाई क्योंकि सरदार भल्लब भाई पटेल जी ने कहा था कि हम सभी को जात पात को भुला कर एक हो जाना चाहिए और अपने अधिकारों को जाने का प्रियोग करना चाहिए